नमो नमः विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर हनुमान साई माली Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आपका स्वागत करता हूं, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम शेमुषी प्रथमो भाग के प्रथम पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है भारतीवसन्तगीतिः। विद्यार्थियों, भारतीवसन्तगीतिः पाठ का अध्ययन हम तीन भागों में करेंगे। पहले भाग के अंदर हम भारतीवसन्तगीतिः के कवि और प्रथम श्लोक का अध्ययन करेंगे। दूसरे भाग के अंदर हम शेष बचे हुए श्लोकों का अध्ययन करेंगे और अंतिम भाग के अंदर हम पाठ के प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, आज की कक्षा शुरू करते हैं और पढ़ते हैं भारतीवसन्तगीतिः। विद्यार्थियों, भारतीवसन्तगीतिः गीत आधुनिक संस्कृत साहित्य के प्रख्यात कवि पंडित जानकी वल्लभ शास्त्री द्वारा की गई रचना काकली नामक गीत संग्रह से संकलित है। इसमें सरस्वती की वंदना करते हुए कामना की गई है कि हे सरस्वती, ऐसी वीणा बजाओ जिससे मधुर मंजरियों से युक्त पीले आम के वृक्ष, कोयल का कूजन, वायु का धीरे धीरे बहना, अमराइयों में काले भंवरों का गुंजार और नदियों का जल वसंत ऋतु में मोहक हो उठे, अर्थात वसंत ऋतु में सुंदर लगे। विद्यार्थियों, कवि की एक और कल्पना इसमें कही गई है कि स्वाधीनता संग्राम की पृष्ठभूमि में लिखी गई यह गीतिका नवचेतना का आह्वान करती है तथा ऐसे वीणा स्वर की परिकल्पना करती है जो स्वाधीनता प्राप्ति के लिए जन समुदाय को प्रेरित करे। तो चलिए विद्यार्थियों, अब हम इस पाठ की ओर अग्रसर होते हैं और पढ़ते हैं। अयं पाठः आधुनिक संस्कृत कवे पंडित जानकी वल्लभ शास्त्रिणः काकली इति गीत संग्रहात् संकलितो अस्ति। अयं पाठः, अयं पाठः से क्या तात्पर्य है विद्यार्थियों? यह हमारा पाठ भारतीवसन्तगीतिः आधुनिक संस्कृत कवि पंडित जानकी वल्लभ शास्त्री ने है काकली, अर्थात पंडित जानकी वल्लभ शास्त्री जी के द्वारा रचित काकली इस गीत संग्रह से संकलित है, अर्थात इस गीत संग्रह से लिया गया है। प्रकृति सौंदर्यम अवलोक्य, प्रकृति के सौंदर्य को देखकर एव ही सरस्वत्यः वीणायाः, सरस्वती की जो वीणा है उसमें मधुर झंकृतयः प्रभवितुम शक्यन्ते, मधुर झंकृतियां उत्पन्न हो सकती है।
इति भावना पुरस्सरम कवि प्रकृतेः सौंदर्यम वर्णयन। इसी भावना से कवि प्रकृति के सौंदर्य का वर्णन कर सरस्वती वीणा वादनाय संप्रार्थयते। सरस्वती से वीणा वादन हेतु कवि प्रार्थना करता है। तो विद्यार्थियों, अब हम जानते हैं कि कवि सरस्वती से क्या प्रार्थना करता है। विद्यार्थियों, हमारे पास जो गीतिका है, उस गीतिका का अध्ययन करने के लिए हमें सर्वप्रथम उसके शब्दों को जानना होगा और शब्दों को जानने के बाद उसका सस्वर वाचन करना होगा ताकि हम भी इस गीतिका को लय और ताल के साथ गा सकें। तो सर्वप्रथम हमारे पास गीतिका उपस्थित है, जिसका प्रथम श्लोक हम पढ़ रहे हैं। तो विद्यार्थियों, हम पहले इसके शब्दों को जानते हैं, फिर इसका सस्वर वाचन करते हैं, फिर उसके बाद में हम इसके भावार्थ और हिंदी अनुवाद को जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हम शब्दों को पढ़ते हैं। शब्दों को पढ़ते समय आपकी दृष्टि इसी तरह बनी रहेगी और आप भी इन शब्दों का उच्चारण मेरे साथ के साथ करते रहेंगे ताकि आप इन शब्दों को पढ़ सकें और समझ सकें। तो चलिए विद्यार्थियों, निनादये नवीनाम अये वाणी वीणाम मृदुम गाय गीतिम ललित नीति लीनाम मधुर मंजरी पिंजरी भूतमालाः वसंते लसंती इह सरसा रसालः कलापः ललित कोकिला काकलीनाम। और अंत में यही पंक्ति वापस, निनादय नवीनाम अये वाणी वीणाम। विद्यार्थियों, आपने इन शब्दों को सुना होगा और उच्चारित भी किया होगा, ऐसी मुझे आशा है। तो चलिए विद्यार्थियों, अब हम इसका सस्वर वाचन करते हैं। आपकी दृष्टि इसी तरफ बनी रहे और आप भी इसे बोलने का प्रयास करें। निनादये नवीनाम अये वाणी वीणाम मृदुंगाय गीतिम ललित नीतिलीनाम मधुर मंजरी पिंजरी भूतमाला वसंते लसंती सरसा रसाला कलापा ललित कोकिला काकलीनाम निनादये नवीनाम अये वाणी वीणाम।
चलिए विद्यार्थियों, अब हम इसके भावार्थ को जानने के लिए प्रयास करते हैं और जानते हैं। तो सर्वप्रथम इसके भावार्थ को जानने के लिए हम इसको दो भागों में बांट लेते हैं। सर्वप्रथम ऊपर की दो पंक्तियां और फिर बाद में नीचे की तीन पंक्तियों के भावार्थ को हम जानेंगे। तो हमारे पास सर्वप्रथम ऊपर की दो पंक्तियों का भावार्थ जानते हैं। हमारे पास दोनों पंक्तियां हैं, निनादे नवीनाम अये वाणी वीणाम मृदुंगाय गीतिम ललित नीति लीनाम। विद्यार्थियों, किसी भी श्लोक को जानने से पहले उसके अन्वय को जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि यदि अगर हमें उस श्लोक का अन्वय नहीं आएगा तो हम उसके भावार्थ को और उसके हिंदी अनुवाद को जान नहीं पाएंगे, क्योंकि श्लोक में हमें पता नहीं होता है कहाँ क्रिया होती है, कहाँ कर्ता होता है, और उसी को व्यवस्थित रूप से जमाने के लिए हम उसका अन्वय करते हैं और भावार्थ को जानते हैं। तो सर्वप्रथम हम भी इस श्लोक का अन्वय करेंगे। अन्वय के समय आपकी दृष्टि अगर निरंतर यहीं बनी रहेगी तो आप भी इसके अन्वय को जान पाएंगे, और यदि अगर आपने अन्वय को जान लिया तो आप इसके भावार्थ को, हिंदी अनुवाद को और इसके प्रश्नों को बिल्कुल ही सरलता से कर पाएंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, आपकी दृष्टि इसी तरफ बनी रहे और आप भी अन्वय को सीखें। सर्वप्रथम मैंने यहाँ से शब्द लिया अये वाणी। दो शब्द मैंने लिए, अये वाणी नवीनाम वीणाम निनादे। यह हमने पहली पंक्ति का अन्वय किया। देखिए, अये वाणी नवीनाम वीणाम निनादे। अब हम द्वितीय पंक्ति का अन्वय करेंगे। ललित नीति लीनाम गीतिम मृदुम गाय। यह हमने दूसरी पंक्ति का भी अन्वय कर लिया है, ललित नीति लीनाम गीतिम मृदुम गाय। अब हम इसके शब्दार्थों को जानेंगे। शब्दार्थों को जानने के बाद हम इसके संस्कृत के भावार्थ को और फिर हिंदी अनुवाद को जानेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हम इसके शब्दार्थों को जानते हैं। हमारे पास शब्द है अये वाणी। अये वाणी से क्या तात्पर्य है? हे सरस्वती। निनादे, निनादे से क्या मतलब है? बजाओ। ललित नीति लीनाम, सुंदर नीतियों से परिपूर्ण। और मृदुम, मृदुम से क्या तात्पर्य विद्यार्थियों? आपको पता है मृदुम से तात्पर्य है कोमल। तो चलिए विद्यार्थियों, अब हम इसके संस्कृत के भावार्थ को जानते हैं। सर्वप्रथम हम इस भावार्थ का संस्कृत में उच्चारण करेंगे और फिर यहीं से ही हिंदी अनुवाद जानने का प्रयास करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हमारे पास है कवि सरस्वतीं प्रार्थयति यत् हे देवी सरस्वती त्वम नूतनां वीणां वादय अपि च सुंदर नीति भी युक्तम मधुरम गीतम गाय इति। यह हमारा संस्कृत के अंदर भावार्थ है। अब हम इसको यहीं से हिंदी अनुवाद जानने का प्रयास करते हैं। तो कवि ही सरस्वती प्रार्थयति यत्, कवि सरस्वती से प्रार्थना करता है कि हे देवी सरस्वती, त्वम नूतनाम वीणाम वादये, तुम नई वीणा का वादन करो। अपिच और सुंदर नीति भी युक्तम, सुंदर नीतियों से परिपूर्ण मधुरम गीतम गाये, मधुर गीत का गान करो, ऐसा कवि कह रहा है। तो चलिए इसका हिंदी अनुवाद भी देखते हैं हम। हे सरस्वती, नवीन धुन वाली वीणा का वादन कीजिए और सुंदर नीतियों से परिपूर्ण गीत का मधुर गान गाइए, ऐसा कवि कह रहा है। तो विद्यार्थियों, हमने यह ऊपर की दो पंक्तियों का अनुवाद किया और इसके भावार्थ को जाना। अब हम शेष बची हुई पंक्तियों का अध्ययन करते हैं। हमारे पास शेष बची हुई पंक्तियां हैं। मधुर मंजरी पिंजरी भूतमाला वसंते लसंतीह सरसा रसालः कलापः ललित कोकिला काकलीनाम, और अंत में वही पंक्ति निनादय नवीनाम अये वाणी वीणाम। तो चलिए विद्यार्थियों, हम सर्वप्रथम इसका क्या करेंगे, अन्वय करेंगे, क्योंकि हमें इसके भावार्थ को जानना है, इसके हिंदी अनुवाद को जानना है, इसके प्रश्नों को जानना है, इसीलिए हमें इसका अन्वय करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, देखो मैंने यहां से लिया है शब्द सर्वप्रथम इह वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूतमाला, ये पूरी पंक्ति ले ली है। सरसहा रसालहा लसंती यहां से लिया है। प्रथम पंक्ति हमने क्या बनाई है, इह वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूतमाला सरसहा रसालहा लसंती, हमने यह प्रथम पंक्ति बना ली है। अब हम द्वितीय पंक्ति का अन्वय करते हैं। तो द्वितीय पंक्ति में होगा विद्यार्थियों ललित कोकिला काकलीनाम कलापः, यह हमने द्वितीय पंक्ति बनाई है। और अंत में वही पंक्ति अये वाणी नवीनाम वीणाम निनादय, क्योंकि हर श्लोक के अंत में हमें यह पंक्ति मिलेगी। तो विद्यार्थियों, हमने इसका अन्वय किया है। इस अन्वय के करते समय आपकी दृष्टि इसी तरफ होगी, आपने इसको नोट भी किया होगा, ऐसी मुझे आशा है। अब हम इसके शब्दार्थों की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए विद्यार्थियों, हमारे पास शब्द है इह। इह से क्या मतलब होता है, क्या तात्पर्य होता है? इह से तात्पर्य होता है यहाँ।
मंजरी, मंजरी कहते हैं आम्र पुष्प को, जो आम के फूल हैं उन्हें मंजरी कहते हैं। आम के वृक्ष पे जब आम आने होते हैं तो उससे पहले उसके ऊपर पुष्प आते हैं और जो पुष्प आते हैं उन्हें कहते हैं मंजरी। इसलिए कहते हैं मंजरी किसको कहते हैं? आम्र पुष्प को। और यह आम्र पुष्प किस रंग के होते हैं? यह पीत रंग के होते हैं। विद्यार्थियों किस रंग के होते हैं? पीत रंग के। तो यह कहा गया है पिंजरी भूतमाला, पीले वर्ण से युक्त पंक्ति। रसालाहा, रसालाहा आम के वृक्ष। काकली, काकली किसे कहते हैं विद्यार्थियों? कोयल की आवाज को। और कलापहा, कलापा कहते हैं समूह को, जैसे हमारे पास आम के वृक्षों का समूह बना हुआ है। तो अब विद्यार्थियों हम इसके संस्कृत के अनुवाद को, संस्कृत के भावार्थ को जानते हैं। हमारे पास संस्कृत में भावार्थ है कि कवि कथयति यत् अस्मिन् वसंत ऋतु पीतवर्णीयानां रसपूर्णानां आमवृक्षाणां पंक्तयः शोभमानाः सन्ति तथा च मधुरस्वरयुक्तानां कोकिलानां सुन्दरः समूह अपि शोभमानः अस्ति इति। ऐसा हमारे पास संस्कृत के अंदर भावार्थ है। अब हम इसका हिंदी अनुवाद यहीं से ही जानने का प्रयास करते हैं। कवि कथयति यत्, कवि कहता है कि अश्मिन वसंत ऋतु, इस वसंत ऋतु में पीतवर्णीयानाम रसपूर्णानाम, पीले वर्ण से युक्त रसपूर्ण आम्र वृक्षों की पंक्तयः शोभमानः सन्ति, जो पंक्ति है वह सुशोभित हो रही है। तथा च मधुर स्वर युक्तानाम, और मधुर स्वरों से युक्त कोकिलानाम समूह सुंदर समूह अपि शोभमान अस्ति, और जो कोयलों का सुंदर समूह है वह भी सुशोभित हो रहा है, ऐसा कवि कह रहा है। अब हम इसके हिंदी अनुवाद को पढ़ते हैं कि इस वसंत में मधुर मंजरियों से पीली हो गई सरस आम के वृक्षों की माला सुशोभित हो रही है, सुंदर दिख रही है। मनोहर काकली अर्थात कोयलों का जो समूह है उनकी बोली भी हमें सुंदर लग रही है, अर्थात मनोहर काकली वाली कोकिलों के समूह है सुंदर लग रहे हैं, ऐसा कवि कह रहा है। तो विद्यार्थियों आज की कक्षा में हमने कवि के बारे में जाना और भारतीवसन्तगीतिः के प्रथम श्लोक के बारे में जाना। बाकी शेष बचे हुए श्लोकों का अध्ययन हम आगे की कक्षा में करेंगे। तो विद्यार्थियों शेष बचे हुए श्लोकों के अध्ययन के लिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।